नमस्कार दोस्तों, Celgen Biotech इंडिया में आपका स्वागत करता हूँ। मैं आशुतोष शर्मा आज आपको बताऊँगा कि कैसे हम लोग गुआवा की डिफरेंट वैरायटीज़ पे काम कर रहे हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको हमारा दिखाया हुआ है कि हमारे पुराने वीडियोस में कि गुआवा का प्रोपोगेशन हम लोग कैसे करते हैं लैब के अंदर, उसके लिए आप एक वीडियो हमने बनाया हुआ है different technologies for production of guava using tissue culture technologies. तो आप उसको देख सकते हैं कि गुआवा का प्लांट लैब के अंदर किस तरह से तैयार किया जाता है। तो आज जो हम खड़े हुए हैं ये हमारा ग्रीन हाउस है फॉर स्पेशली फॉर गुआवा। तो यहाँ चारों तरफ आप देख सकते हैं गुआवा का मेरा स्टॉक है, डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ अलग अलग सेक्टर्स में रखी हुई होती हैं और प्रॉपर इरिगेशन करके हम लोग प्लांट को स्टॉक करते हैं। इससे इनको सीज़न पे जो है हम लोग सेल करते हैं। तो दोस्तों, गुआवा में जो हम चार वेराइटीज़ पे काम कर रहे हैं, इनमें प्रमुख वेराइटीज़ हैं आपकी Allahabadi Safeda, L forty nine, Shweta and Lalit. Lalit इन चारों में एक वैरायटी है जिसका पिंक फ्लैश रहता है, बाकी चारों वैरायटीज़ का जो फ्लैश है वो वाइट रहता है। लेकिन चारों का थोड़ा सा साइज़ डिफरेंस रहता है, शेप डिफरेंस रहता है, स्किन डिफरेंस रहती है, तो इस तरह का थोड़ा सा डिफरेंस है वैरायटीज़ में। लेकिन ये काफ़ी हाई यील्डिंग वैरायटीज़ हैं गुआवा की, जो कि हमारे डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में इसके काफ़ी बड़े बड़े बगीचे हैं। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि nematode नाम की जो बीमारी है आजकल बड़े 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 बगीचों को जो है उजाड़ रही है ये बीमारी। ये जो बीमारी है बेसिकली नर्सरीज में जब plant to plant plant transfers होते हैं तो प्लांट्स के साथ ट्रांसमिट करता है ये डिसीज़। तो जब ये डिसीज़ इस नर्सरी से rootstock के रूप में दूसरी नर्सरीज में जाता है और दूसरी नर्सरीज में जहाँ ग्राफ्टिंग होती है वहाँ से तैयार जो पौधा होता है उस पौधे में ये बीमारी आ जाती है और फिर आपका जहाँ पे भी नया बगीचा या जिस चीज़ की भी आपकी प्लानिंग हो रही होती है वहाँ पे ये बीमारी आपके खेत पे भी पहुँच जाती है और देखते हैं कि भविष्य में आपके बड़े-बड़े बगीचे जो है इस बीमारी के कारण सूख जाते हैं। तो दोस्तों, टिश्यू कल्चर एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर अगर आप डिसीज़ फ्री पौधा जो है तैयार कर रहे हैं, टोटली डिसीज़ फ्री और वायरस फ्री पौधा रहता है और टोटली nematode जैसी कोई भी बीमारी उसके साथ संक्रमित नहीं होती प्लांट के साथ, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि हमारा जो पौधा रहता है टोटली डिसीज़ फ्री पौधा रहता है। और बेसिकली जब आप अपने खेत में लगाते हैं ये टिश्यू कल्चर प्लांट को तो इसकी ग्रोथ बड़ी फास्ट होती है। फ्रूटिंग तो मेरे ख्याल से शायद लगाते साथ ही एक आध साल में ही आना शुरू हो जाती है, लेकिन प्लांट की एक अच्छी कैनोपी और अच्छा साइज साइज डेवलप करने के लिए आपको वो फ्रूट्स जो है ड्रॉप कर देना चाहिए, फ्लावरिंग को ड्रॉप कर देना चाहिए। तो आपको तीन साल तक कोई भी किसी इसी तरह की फ्रूटिंग नहीं लेना चाहिए, जिससे आपका प्लांट की एक अच्छी कैनोपी और अच्छा एक स्ट्रक्चर बन सके। फिर उसके बाद आप हाई यील्डिंग प्रोडक्शन ले सकते हैं टिश्यू कल्चर के इन प्लांट्स में। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने का तात्पर्य ये है कि इस तरह के जो है प्लांट्स हम जो है हमारे लैब के माध्यम से हम लोग तैयार करते हैं। और आप देख सकते हैं मेरे हाथ में जो है इस वक्त इलाहाबादी सफ़ेदा का जो प्लांट है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया healthy पौधा है ये, और लगभग लगभग इसकी जो हाइट है लगभग तीन से साढ़े तीन फीट के आसपास की इसकी हाइट है। तो इस तरह के पौधे जो है हम लोग लैब की टिश्यू कल्चर टेक्नोलॉजी को यूज़ करके हम तैयार करते हैं।
इसके साथ साथ जो अन्य वैरायटीज़ हैं, जैसे कि Red Diamond है, Taiwan Pink है, इन वैरायटीज़ पे हम लोग टिश्यू कल्चर का rootstock लेकर के और गुआवा का और उस पर हम लोग ग्राफ्टिंग करते हैं, जिससे कि वो पौधे भी हम जिसको दें वो टोटली Disease-free हो, nematode फ्री हो। तो बेसिकली चार वैरायटीज़ जो है हमारी टिश्यू कल्चर lab के अंदर तैयार हो रही हैं, लेकिन Red Diamond और Taiwan Pink जो है हम लोग इसको tissue culture guava rootstock पे ग्राफ्टिंग करते हैं, जिससे कि आपको totally disease-free, nematode free plant दे सकें। तो दोस्तों, इस तरह के पौधे अगर आप लेने के लिए इच्छुक हो या इस तरह का बगीचा आप बनाना चाहते हो या डेवलप करना चाहते हो अमरूद का, टिश्यू कल्चर प्लांट्स का, टोटली Disease-free plants का, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। नीचे हमारा ईमेल एड्रेस और हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, उस पर आप संपर्क करके अपनी मांग अनुसार पौधे जो है अपने बगीचों के लिए बुलवा सकते हैं और आपके गंतव्य स्थान पे जो है पौधों को पहुंचा दिया जाएगा। इस तरह के मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमसे निरंतर रूप से जुड़े रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।